Hey everyone, welcome back to my channel. Video अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो आज की हमारी रेसिपी है वो भिंडी की रेसिपी है। बहुत ही नए तरीके से हम इसको बनाएंगे और आपको डेफिनेटली बहुत पसंद आएगा और इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस है। मुझे बहुत पसंद आता है जब मैं आ, किसी भी सब्ज़ी या किसी भी रेसिपीज़ को नए नए तरीके से इसको मैं ट्राई करती हूँ और अच्छी लगती है तो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि कैसा लगा आपको। मैंने यहाँ पर भिंडी ली हुई है, एकदम सॉफ्ट वाली भिंडी है, यानी कि जो तोड़ते समय जो एकदम मुश्किल से टूटती है वो वाली भिंडी नहीं लेनी है। और इसे हमने अच्छे से धो लिया है और किचन टॉवल से इसको पोंछ लेंगे ताकि काटते समय चिपचिपी ना हो, तो इसको पोंछ लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से पोंछ लिया है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगेगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इसको पोंछ लिया है और अब हम इसको काट लेते हैं। तो इसको बहुत ही ज़्यादा बड़े या फिर बहुत ज़्यादा छोटे टुकड़े में हमें नहीं काटना है। ये देखिए इतने बड़े बड़े साइज़ में हमको कट करना है। तो सारे हम इसी तरीके से कट करेंगे, साइड के दोनों किनारे निकाल लेंगे और इसको कट कर लेंगे। ये देखिए हमने सारी भिंडी काट ली है और बिल्कुल एक समान काट कट किया है। अब साइड के दोनों किनारे हमें निकाल देने हैं, हटा देने हैं। और अब हम आगे की रेसिपी शुरू करते हैं। तो अब हमने रख लेना है गैस के ऊपर एक पैन और उसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब में तेल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तेल गर्म होने के बाद हमें जो भिंडी है उसको डाल देना है और उसे हमने इसकी चिपचिपाहट दूर होने तक हम इसको पकाएंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसको भूनेंगे। थोड़ा सा तेल हमने डाल दिया है, आप चाहे तो इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। इसको खुला ही पकाएं, ढके नहीं। भिंडी को हमें बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, हम इसको पचास या साठ परसेंट तक कुक कर लेना है जब तक इसकी चिपचिपाहट ख़त्म नहीं हो जाती। आप देख सकते हैं बिल्कुल अलग हो गए हैं सारे दाने। तो अब हम इसको गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको निकाल कर ठंडा कर लेंगे। अब हमने लिया हुआ है एक बाउल और उसमें डाल देंगे दो से तीन टेबलस्पून के करीब में बेसन और बेसन में हम डालेंगे हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच के करीब में और उसके बाद डालेंगे कलौंजी है, ये भी मैंने आधी छोटी चम्मच के करीब में ऐड करी है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, बट इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और टेस्ट भी अच्छा आता है। आधी छोटी चम्मच के करीब में अजवाइन डाल दिया है मैंने। अजवाइन मैंने आधी छोटी चम्मच के करीब में लिया है, आप उसके घटा बढ़ा सकते हैं। थोड़ा सा अजवाइन डालने से हमारा इसमें डाइजेशन भी अच्छा होता है और इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को मैंने कूट लिया है दरदरा सा पानी डाल के, उस उसको भी हम इसमें एक छोटी चम्मच डाल दिया है। और अब मैं डालूंगी नींबू का रस एक छोटी चम्मच। और अब हम इसको मिला लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स, सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। अब मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका अच्छा सा घोल तैयार करेंगे, जैसा हम पकौड़े के लिए तैयार करते हैं उसी तरीके से हमको बिना लम्ब्स के हमको इसको अच्छी तरीके से घोल लेना है।
तो जो बेसन का घोल है वो तैयार हो चुका है। अब हमने जो भिंडी ली थी जिसको हमने फ्राई किया था उसे हम डालेंगे और आधा डालेंगे, आधा हम बचा के रख लेंगे। और अब हम इसको मिला लेंगे बेसन के साथ में। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी नमक भी ऐड कर ली है और अब मैंने इसको मिक्स करके साइड में रख देना है। अब हमने कढ़ाई में तेल गरम कर लेना है। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। उसके बाद जो हमने भिंडी को बेसन में लपेट के रखा था उसके हम छोटे छोटे बॉल्स इस तरीके से बनाकर और इस तेल में हमें डाल देना है। कि देखिए बहुत ज़्यादा बेसन का यूज़ नहीं करना है हमें, जब तक कि भिंडी अच्छे से बाइंड हो जाए तब तक हमें बेसन उतना ही यूज़ करना है। सारे हम इसी तरीके से डाल लेंगे डाल लेंगे। और ये देखिए हमें इसको बिल्कुल क्रिस्पी होने तक, कुरकुरा होने तक इसी तरीके से फ्राई कर लेना है, तेल में तल लेना है। इसका कलर चेंज हो जाएगा और बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगेगी। तो आप देख सकते हैं इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसको भून लेना है, जैसे पकौड़े तलते हैं उसी तरीके से। तो सारे हम इसी तरीके से तल लेते हैं। तो ये देखिए हमने इसको लगभग क्रिस्पी कर लिया है, अच्छी तरीके से पका लिया है। और अब हम इन सारे को इस तरीके से तेल साइड में करते हुए निकाल लेंगे। एक अलग प्लेट में निकाल कर हम इनको ठंडा कर लेंगे। तो सारे निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं आप जो भिंडी के हमने पकौड़े बनाए थे वो बिल्कुल रेडी हैं और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हैं। और अब हम इसके आगे की रेसिपी शुरू करते हैं। इसको साइड में रख देते हैं। एक पैन लेना है, उसे गर्म कर लेंगे और दो चम्मच के करीब में तेल डाल लेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो अब मैं इसमें डालूंगी आधी छोटी चम्मच के करीब में मेथी दाना और आधी छोटी चम्मच के करीब में राई डालूंगी और इनको अच्छे से क्रैकल होने देंगे। और अब मैं इसमें डालूंगी, अच्छे से क्रैकल होने के बाद मैं डालूंगी ये देखिए हरी मिर्च है, इसको मैंने बीच से काट लिया है, उनको हम इसमें डाल देंगे। आप चाहे तो हरी मिर्च का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको साबुत हरी मिर्च नहीं डालना है तो। और अब मैं इसमें डालूंगी बारीक कटा हुआ प्याज। मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हुए थे और इनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। प्याज को हमें सुनहरा होने तक भूनना है। तो ये देखिए लगभग गोल्डन ब्राउन हो चुका है, ये सुनहरा हो चुका है। और अब मैं इसमें डालूंगी टमाटर, एक मीडियम साइज़ टमाटर है, इसको डाल देंगे। टमाटर है वो सॉफ्ट होते तब तक हमें कुछ मसाले तैयार कर लेते हैं। तो मैंने डाल दिया है यहाँ पे ग्राइंडर में धनिया के पत्ते और थोड़ा सा नारियल। नारियल आप फ्रेश वाली भी ले सकते हैं। तीन चार लहसुन की कलियाँ मैंने डाल दी है और एक इंच अदरक का टुकड़ा। इन सारी चीज़ों को हमें ग्राइंड कर लेना है। तो ये देखिए टमाटर जो है वो अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। हमें इनको थोड़ा सा कलछी से ही मैश कर लेना है। आप चाहे तो इसका पेस्ट बना करके भी डाल सकते हैं। तो अब हम जो हरे मसाले पीस के रखे थे वो हम इसमें डाल लेंगे। साथ ही में उसमें हरे मसाले का जो पानी हम उसमें ऐड कर लेंगे और इनको हमें मिला लेना है।
मिलाने के बाद मैं इसमें डालूंगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद डालेंगे हम हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर भी डालेंगे हम आधी छोटी चम्मच के करीब में। ये कश्मीरी लाल मिर्च है, इस लाल मिर्च से सिर्फ कलर आता है। और आधी छोटी चम्मच में डाल रही हूँ किचन किंग मसाला। और इन सारी चीज़ों को हमें लो फ्लेम पे भून लेना है। मसालों को अच्छी तरीके से हमें पाँच से सात मिनट तक पकाना है लो फ्लेम पे ही। तो इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लिया है। सात मिनट हो चुके हैं। लो फ्लेम पे जो मसाला है वो अच्छी तरीके से कुक हो चुका है। ये पैन से चिपकने लगे हैं और तेल भी अलग होने लगा है। तो इसको हमने चेक कर लेना है कि अच्छे से भून चुका है या नहीं। और उसके बाद मैं इसमें डालूंगी फुल क्रीम मिल्क है, आधे कप के करीब में मैंने इसमें लिया हुआ है। आप इसकी जगह पे फ्रेश क्रीम ले सकते हैं। इसको डालने से पहले आप मेक श्योर हो जाए कि इसमें जो टमाटर का रस है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुका हो, नहीं तो दूध फट सकता है। तो ये देखिए हमने अच्छे तरीके से मिल्क को मिला लिया है मसाले में। और जो भिंडी हमने बचा के रखी थी वो हमें इसमें डाल देना है इस तरीके से और इसको मिला देंगे। भिंडी को हमने अच्छे से मिला लिया है और अब मैं इसमें डालूंगी एक से डेढ़ कप के करीब में पानी। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उतना डाल सकते हैं। तो अब इसको मिला लूँगी। और भिंडी लगभग कुक हो चुकी थी, लगभग सिक्सटी परसेंट मैंने कुक कर लिया था। तो अब मैं इसमें डाल दूंगी जो पकौड़े हमने बना के डाले थे। आप चाहे तो सारे भिंडी के भी पकौड़े ऐड कर सकते हैं बना के। छोटी छोटी भिंडी जो बाद में डाली है वो डालने की ज़रूरत नहीं है आपको, आप सारे के पकौड़े बना सकते हैं। तो अब हम इसको ढककर दो से तीन मिनट लो फ्लेम तक पका लेंगे और इसके बाद ये सर्व करने के लिए रेडी हो जाएगी। तो दो दो से तीन मिनट के बाद ये बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए। तो मैं इसको सर्व करके दिखा देती हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है और खुशबू ऐसी है पूरे घर में फैल चुकी है। घर वालों, पड़ोस वालों को भी ऐसा लग रहा है कि घर में कुछ अच्छा बन रहा है। तो ये देखिए सर्व कर लिया है मैंने। बहुत ज़्यादा डिलीशियस टेस्ट है इसका, ज़रूर बनाइएगा आप इसको अपने घर में। ये बिल्कुल नई रेसिपी भी है तो आप इसको एक बार ज़रूर खाइएगा बना के। और पकौड़ों को तोड़ने के बाद आपको बिल्कुल भी चिपचिपाहट का एहसास नहीं होगा कि भिंडी चिपचिपी है ऐसा। थोड़ा सा फ्रेश क्रीम से इसको गार्निश कर लेंगे। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप मिल्क के जो आ, मलाई होती है उसको भी फेंट के ले सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया से गार्निश कर लें या फिर दूध की मलाई को फेंट के डालने से आपको टेस्ट में ज़्यादा अंतर नहीं आएगा, अच्छा ही लगेगा दोनों। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ऑसम रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, डेफिनेटली आपको ये पसंद आएगी। तो ज़रूर लाइक एंड शेयर करिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बताइएगा कि आपको ये नई रेसिपी कैसी लगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाए। तो मिलती हूँ अगली एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.